हलो एवरीवान, वलकम टो वर चैनल MCB, MCB फ्रेंट्स आज एक ट्रेडिशनल पैटन का क्विक एंड इजी सारी कुछू डिजाइन बनाएंगे सारी पल्लू के इन त्रेड्स में हम आज एक डिजाइन बनाएंगे इस डिजाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पे सबसे स्मॉल साइज के स्क्वेर शेप में गोल्डन बीड्स लिए हैं साड़ी दो कलर है, सो हम यहाँ पे इन दोनों कलर सिल्क ट्रेड को यूज करते वे डिजाइन बनाएंगे यह क्विक एन इजी सारी कुचू डिजाइन है, ट्रेडिशनल डिजाइन है पट यह आज भी ट्रेंडिंग है सबसे पहले हमें हाथों को हलका सा गीला करते वे इन शिल्क ट्रेड को थोड़ा सा गीला कर लेना है और अब नेक्स्ट हमें इस कोम की मदद से इन शिल्क ट्रेड को नीट कर लेना है दो मिनिट राए होने के लिए छोड़ देना है हम यह पर पल्लो के रॉंग साइड से वर्क को स्टार्ट करना है नेक्स्ट हमें इस टेप और मार्कर की मदद से पल्लो के ऊपर एवरी हाफ इंच के डिस्टंस पे मार्क करना है उसके बार नेक्स्ट हमें किसी भी बिग साइस का निडल लेना है हमने यहाप एक पुरुशा लिया है थोड़े से ट्रेड्स को लेते हुए यह जो हमने हाफ इंच के डिस्टंस पे मार्क किया हुआ है इतने से ट्रेड्स को लेना है बागी के ट्रेड्स साइड कर देंगे हलका सा ट्विस्ट करते हुए इन सभी ट्रेड्स का हमें एक नौट बनाना है नीटले पल्लू के नजदी एक टाइट नौट बनाएंगे फिर से हमें थोड़े से ट्रेड्स को नीट करते हुए हाफ इंच के डिस्टंस में इतने ट्रेड्स है उतने ही ट्रेड्स को लेने है हलका सा ट्विस्ट करते हुए पल्लू के नजदी एक tight knot बनाना है हमें यह आपे इन knots को बनाते वद पल्लू बिलकुल भी fold नहीं होना है इस तरीके से हमें neatly knots बनानी है यह देख से हमें आपे पल्लू के नजदी एक tight knot बना लिया है इसी तरीके से हमें every half inch के distance पे knots बनाते वे first step complete कर लेना है friends first step complete होने के बार next हमें normal needle में two strands of cotton thread लेके एक knot दार लेना है हमें यहाँ पर उतना ही thread लेना है जितने हमारे thread में three fingers pass हो सके उसके बार इन threads को हमें needle में pass करते हुए एक small size का golden build इस needle में insert करने के बार इन threads में pass कर लेंगे फिर से हमें इस needle को इन threads में से pass कर लेना है next हमें इस needle में एक small size का golden bead insert करते वे इन threads में से pass कर देंगे ये beads को insert करने का बहुती easy method है friends हमने आपे सबसे small size के golden beads यूज किये हैं इनके बदले में आप यहाँ पे किसी भी size के beads, crystals या फिर pearls भी use करते हुए इस design को बना सकते हैं इसी तरीके से हमें सभी threads में beads add कर लिये हैं next हमें इस thread को लेना है, इसे side करते हुए next वाले thread में हमें दो parts बनाने है इन बाकी सभी threads को side कर देंगे second वाला part छोड़के इन दोनों parts को मिलाते हुए हलका सा twist करके थोड़े से distance, लगबग half inch के distance में इन दोनों threads को मिलाते हुए हमें या पे एक knot बनाना है इसे side कर देंगे, इस जो second वाला part है इसे side करना है next वाले threads में दो parts बनाने है second वाला part side में रखते हुए इस first और second इन दोनों parts को मिलाते हुए हलका सा twist करके यहां पे इन दोनों को मिलाते हुए एक tight knot बनाना है इसी तरीके से मैंने सारी पल्लू के इन threads को use करते हुए और भी सारी कुछों designs बनाए हुए है उन में से जो latest है उनका link मैंने उपर आई बटन में दे दिया है आप आई बटन पे क्लिक कीजिए वो सबी videos आपको easily मिल जाएंगे और लेटे सारी कुछों designs डिजाइन का एक अलग playlist बनाते हुए उस playlist का link वीडियो के end में दे दिया है वो videos आपको easily मिल जाएंगे इसी तरही के से मैंने लेटकन्स और कुछेट के सारी कुछों designs डिजाइन के भी अलग-अलग playlist बनाते हुए उन सभी का link description में दे दिया है आप description में विजिट कीजिए उन सभी playlist के link आपको easily मिल जाएंगे हमने second step इसी तरही के से knots बनाते हुए continue करना है second step हमने complete कर लिया है next हमें ये जो threads है इन threads को इस needle में pass करते हुए एक bead insert कर लेना है और इन threads में pass कर देना है फिर से हमें इस next वाले thread में इस needle को pass कर लेना है और इसमें हमें एक small size का bead insert करते हुए इन threads में pass कर देंगे next हमें इसी तरीकी से second line के every thread में एक एक beard needle की मदद से pass कर लेना है friends हमने सभी beads को pass कर लिया है third line में हमें यह जो thread है इस thread को और इसके next वाले thread को इन दोनों को मिलाते हुए हलका सा twist करके इन beads के नसदी यहां पे एक not बनाना है इसे हम side कर देंगी और अर्व next हमे next वाले ए जो दो threads है इन दोनों को लेना है इने knit करते वे हलका सा twist करके इन Beards के नस्देे हमें एक Knot बनाना है इसे भी हम side कर देंगे फिर से हमें इन दोनोå threads को लेना है इन दोनों threads को knit करते वे bead के नज़दे tight knot बनाएंगे इन beads में हमें बिल्कुल भी gap नहीं चोड़ना है यहाँ पर इन beads के नज़दे की tight knot बनाना है इसी तरीके से हमें third line continue करना है next हमें 80 strands of silk thread लेना है इन beads को थोड़ा सा उपर की और slide करते वे यहाँ से हमें back side से इन silk thread को pass कर लेंगे लगबग दो fingers इतने long silk thread को चोड़ते हुए next हमें जरी thread लेना है जरी thread को इन silk thread के back side से pass करते हुए जरी thread के इस knot में से needle को हमें pass कर लेना है एक और knot बनाना है उसके बाद एक turn लेते हुए इन सारी त्रेड और सिल्क त्रेड को नेट करते हुए एक और टर्न लेना है हमने यहाँ पर दो टर्न्स ले लिये हैं फिर से हमें सिल्क त्रेड को नेट करते हुए एक और टर्न लेना है इसी तरीके से हमें टोटल 5 टर्न्स लेने है इस जरी त्रेड के 5 rounds बनाने की बार लास्ट में हमें एक turn लेते हुए side में knot लगाना है अच्छे से tight knot बनाएंगे उसकी बार इन जरी त्रेड को turn करते हुए back side हमें इस जरी त्रेड है इन जरी त्रेड में से इस needle को pass कर लेना है next हमें इस जरी त्रेड है जरी त्रेट इसे कट कर लेना है इन सभी silk त्रेट को knit करते हुए इने भी हमें trim कर लेना है हमने आप एक tassel बना लिया है इस तरीके से आप जरी त्रेट के 5, 6 या फिर 7 rounds भी बनाते हुए इन tassels को बना सकते हैं इसी तरीके से हमें बाकि सभी तसल्स बनाने हैं आपने देख सकते हैं हमें सभी टसल्स को बनाते हैं वर्क को कम्प्लीट कर लिया है आपको यह डिजाइन कैसे लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करते हुए अल पर क्लिक कीजिएगा डिजाइन पसंद आए तो प्लीज इस डिजाइन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेर कीजिएगा बलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के रिए थैंक्स पर वाचिंग सी यू सून बाबाए